हेलो दोस्तों स्वागे ते अब सभी का तो आज का अपना निया टोपीक है ऑकड़ा जिसे हिंदी में बोलते हैं भिंडी तो भिंडी का सेंटिफिक नहीं या वोटनिकल नहीं की बात करें तो एबेल मोसकस इसके और जीन के बात करें तो एतोपिया ज़ने इसका है और हमज़म नंबर के बात करें नहीं अस SS स को tadi से पायोजिश कोंसा और को演़नने की ऐसे वह पैयाजा नहीं सब्सक्रp और जगरी थिज्ए अपने उक्रा की roots का use होता है और उक्रा का उक्रे की roots का उसके अंदर भी use होता है coffee production में भी use होता है varieties के बात करें उक्रा की तो पूसा सावंत पूसा मकमली बर्बंदी करांती पंजाब बद्मनी पंजाब नंबर तेरा अर्का अनामिका अर्का अभय वर्षा उपार काशी महिमा हिसार वंजनत काशी भैरव और climate and sewing के बात करें तो खरीब season की crop है तो इसके अंदर कौन सा warm and moist climate चाहिए होगा अप्टियम टेंपेचर के बात करें तो 20-30 degree temperature अची है और seed germination के लिए इसको थोड़ा से ज़्यादा टेंपेचर चाहिए तो 25-30 degree centigrade और फ्रोस्ट के लिए वह जाधा sensitive crop है और flower drop हो जाता है अगर आपका temperature 42 degree centigrade से अगर ज्यादा हो गया है तो फ्लोवर डोप की समझे इसके नब पाई जाएगी यानि कि आपके flower setting कम हो जाएगी और यहांपो फ्लोवर का dropping स्टार्ट हो जाएगा आप अच्छी चीए और पी एच की बात करेंगे तो 6.5 से 8 चीए सौइंग सीजन की बात करें तो जो नोर्थ इंडिया यानि राजस्थान मद्यप्रदेश बगेरा तो वहांपर क्या होता है नोर्थ इंडिया के लाएगा वहां पर आफ फिर एप स्प्रिंग समर स्वाइब करोगे तो रावरी मार्च में करोगे और रेनी सीजन की क्रोप का आप स्वाइंग करोगे तो July अगस्थ में करोगे और यल्स की बात करें जहांपर एरिया जहांपर स्लोप ज्याजा पैज जाती है और जो और अलग दूसरे रीज तो आप क्या करोगे सीड का लेवल ज्यादा रखोगे तो 18-20 kg पर हेक्टेयर के सबसे आप सीड रेट यूज करोगे स्पिंग के समर के लिए बाकी रहनी के लिए आप यूज करोगे 8-10 kg पर हेक्टेयर क्योंकि वहाप रहन आएगी तो आपके लोप फेलियर की समिश्य बीजोग वता कि उससे क्या होगा कि आपका सीड जर्मिनिशन अच्छा होगा और एक और बात करें इंपोर्टेंट की फूल आने के साथ से आफ दिन बात बह बिंदी आती है यानि कि फूल आ जाए तो साथ से आफ दिन बात बहुदे तरीक इस जिब जुड़े करने के हो और प्लांट टू प्लांट की बात करें तो 30 cm तो कूल मिला कि आर इंटू पी होगा 45 से 60 cm इंटू 30 से 30 cm 42 से 60 cm इंटू 30 cm और वीड कंट्रोल की बात करें तो प्री प्लांट एप्लिकेशन और फ्लू क्लोरल इंटू 0.5 से एक किलोग्राम और पर हेक्टियर और उसके साथ साथ एक हैंड वीडिंग कर देंगे साथ डे आफ्र सुइंग में विन्यर एंट फिटी लेजर की बात करें तो एफ आइम बीस टन पर हेक्टियर के हिसाब से आपन ताल देंगे सुइंग के टाइम पर और एंट के की बात करें तो 100 इस्टू 60 मलब 100 kg नाइट्रोजन साथ की फोस्पोरस भाटे फॉट्यू नाइट्रोजन को आपन क्या करेंगे तीन स्प्लिट दोजेज में देंगे तो एक डोस तो आपन व्यस पाटिशल के रूप में शुरुआत मीं देंगे जब आपन फोस्पोरस भाटेश्यम के टाइम पर दे रहे हैं तो वंई जो two split doses है तो एक महीने बात दे देढ़ेंगे सोंग के बाल जू करने जाएंगा ने राम साonst टो diff सवन देजन झांतर एक नो क्वेस्टम उती सॉन नाय। 2022 1997 Elohim फूल फूल आने लग जाएंगे और आपकी फलियां मेलब एक टेंडर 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 प्रूट त्यार हो जाएगा परस्ट आर्वेस्टिंग कप करेंगे तो पेटली से साथ डिय आप्टर सुएंग और मेचुरीटी इंडेक्स क्या इसका तो टेंडरनेस या तरो ताजा बिन्नी इंसेक्ट यह बास करें तो जेसीट लगते हैं जो सेल का सेब्सब्सब्स करेंगे ना इस पर आप तो उसका नहीं कंट्रोल कैसे करेंगे तो आपने इस पर लेंगे क्रॉब को थायूमितक जाहिम से हाफ गिलीटर पर लिटर वाटर के अंदर और उसी डिजिस कॉ पर लेंगे पर लसंट पर लेंगे तो फोट टोरन्त तो वह सेंद कर लेंगे और वह ठीक्ठा कीड़ दे देंगे हैं बिजिस के बाद कि आओर्डी मियों लगता है पर इनोइज पर स्फिसीज की वाज़े से होता हैं मीसचेर करके 3 ग्राम के साबस सीट का स्थीट्मेट करेंगे पौडरीडी इस पर यूज होता है तो इसका इस 20-25 किलोगराम पर 1 पर किरतीर के शाब से हैं एक मिलेटर पर लिटर वाटर के साफ से तो यह था बिंडी का शोट इंट्रो उम्मीद करता हूं आपको ठीक ठाक लगा होगा तो इसका पीडिएप अगर आपको चाहिए तो वह टेलीग्राम पर अवेलेबल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन है बाकी टेलीग्राम पर आप सब्सक्राइब करते हैं तो थेंक यू बाई